स्वागत है आपका School Raj Theory में। आज हम लोग जानेंगे जो ब्लैक फंगस को लेकर सरकार ने नई एडवाइस जारी की है, उसके बारे में हम सभी लोगों को बताएंगे और आप भी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना और ताकि हर लोग, हर ज़रूरतमंद इस जो जानकारी है इसे पढ़ पाए और इसे समझ पाए। ब्लैक फंगस जो कि आपने अभी रिसेंटली न्यूज़ में सुना होगा और देखा होगा, जो Corona से पीड़ित हो रहे हैं उनमें ये फैलता जा रहा है। इससे हम कैसे बचेंगे और ये क्या है, इसके बारे में हम जानते हैं। ये एडवाइजरी सरकार के द्वारा जारी की गई है। मैं चाहता हूँ ये हर एक ज़रूरतमंद तक पहुँचे, तो हमारे चैनल के माध्यम से हम ये ज़रूर कोशिश करेंगे। सरकार ने ब्लैक फंगस को लेकर एडवाइज जारी कर दी है। इसमें कहा गया है कि कोविड नाइन्टीन संक्रमण के उपरांत ब्लैक फंगस या म्यूकर माइकोसिस चेहरे, नाक, साइनस, आंख और दिमाग में फैलकर उसको नष्ट कर देती है। कोविड के बाद ब्लैक फंगस यानी म्यूकोरमाइकोसिस माइकोसिस ने पूरे देश में पैर पसारने शुरू कर दिए हैं। जानिए ये किसे हो सकता है। कोविड के दौरान स्टेरॉइड दी जाती है, दवाई दी जाती है, डेक्सामिथोजन, मिथाइल प्रेडनिसोलन इत्यादि स्टेरॉइड्स होते हैं। ये जो कोविड की बीमारी है इसमें ये इंजेक्शन दिए जाते हैं ताकि जल्दी से बूस्ट हो सके। कोविड मरीजों को ऑक्सीजन पर रखना पड़े या फिर आईसीयू में रखना पड़े, डायबिटीज का अच्छा नियंत्रण ना हो, कैंसर, किडनी ट्रांसप्लांट इत्यादि की दवा चल रही हो। किसे हो सकती है ब्लैक फंगस, उसके ये चार पॉइंट्स हैं। इसके बाद क्या लक्षण होंगे अगर आपको ब्लैक फंगस है। कोविड के बाद आपका इलाज हुआ है, उसके बाद आपको ये लक्षण आते हैं तो आपको ज़रूर से डॉक्टर को दिखाना चाहिए। चेहरे के एक तरफ दर्द हो, सूजन हो या फिर सुन्न हो गया हो, सुन्न मतलब छूने पर छूने का एहसास ना हो, दांत में दर्द हो या दांत हिलने लगे या चबाने में दर्द हो, उल्टी में या खांसने में बलगम में खून आए। बलगम मतलब जो आपका लार्वा आता है, सलाइवा आता है, थूक आता है, कफ आता है, उसमें खून आए। क्या करें, आपको क्या करना है अगर आपको ऐसे लक्षण मिलते हैं तो? उपयुक्त में से कोई भी लक्षण होने पर तत्काल सरकारी अस्पताल में या किसी अन्य विशेषज्ञ डॉक्टर को दिखाएं। नाक, कान, गले, आंख, मेडिसिन, चेस्ट या प्लास्टिक सर्जरी विशेषज्ञ से तुरंत दिखाएं और लगकर इलाज शुरू करें। सावधानियां क्या बरतनी है आपको अगर ये लक्षण आते हैं? स्वयं या किसी गैर विशेषज्ञ डॉक्टर के दोस्त, मित्र या रिश्तेदार के कहने पर स्टेरॉइड दवा कतई शुरू ना करें। कई लोग क्या करते हैं, अगर आपको बुखार या खांसी हो रही है तो लोग सोचते हैं क्या कोविड के लक्षण है, तो उसे बिना किसी सोच से समझे स्टेरॉइड दे देते हैं, जैसे डेक्सोना या मेड्रोल इत्यादि। ये दो स्टेरॉइड्स हैं, इसके अलावा भी स्टेरॉइड होते हैं, आपको नहीं लेने हैं बिना डॉक्टर की सलाह के। स्टेरॉइड का प्रयोग विशेष डॉक्टर कुछ मरीजों के केवल पाँच से दस दिनों के लिए कर, करते हैं। वो बीमारी शुरू होने के पाँच से सात दिनों के बाद केवल गंभीर मरीजों को इसके पहले बहुत सी जांच आवश्यक होती है। जब आपके Covid होता है उसके उपरांत ये पाँच से सात दिनों तक ही स्टेरॉइड देनी चाहिए, उसके बाद अगर देते हैं तो इसके घातक लक्षण हो सकते हैं। सावधानियां, लक्षण के पहले पाँच से सात दिनों में स्टेरॉइड देने के दुष्परिणाम होते हैं। बीमारी शुरू होते ही स्टेरॉइड शुरू ना करें, शुरू होते ही ना करना है, पाँच से सात दिनों में देने होते हैं और ना इसके बाद देने होते हैं, इससे बीमारी बढ़ जाती है। इलाज शुरू होने पर डॉक्टर से पूछें कि इन दवाओं में स्टेरॉइड तो नहीं है। अगर आपको दवाइयाँ लिखी हैं तो आपको पता होना चाहिए इसमें स्टेरॉइड तो नहीं है, अगर है तो ये दवाई मुझे क्यों दी जा रही है। स्टेरॉइड शुरू होने पर विशेष डॉक्टर के नियमित संपर्क में रहें। अगर आपको स्टेरॉइड दी जा रही है तो आपको डॉक्टर से पूछना है इसके कुछ दुष्प्रभाव तो नहीं है, और आपको नियमित डॉक्टर के संपर्क में रहना है। ये जानकारी आपको खुद तक नहीं रखनी है, इसे अपने सभी परिवार और दोस्तों और सभी के साथ शेयर करना है। आपको नहीं पता कि इस जानकारी को शेयर करके आप कितनों की जान बचा सकते हैं। इस शेयर, इसे शेयर करें और लोगों की मदद करें ताकि अधिक से अधिक लोगों को जानकारी हो सके कि ब्लैक फंगस से बचाव कैसे हो सकता है। आप भी, मैं भी, हम सब इस चैनल के माध्यम से ये मुहिम चलाते हैं। आप भी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।